So guys, जब पर्सनल कंप्यूटिंग की बात आती है तो वहां पर Apple definitely one of the top most aspirational brand है लोगों के लिए। सबको Apple के कंप्यूटर्स चाहिए, सबको Mac ओएस एक्सपीरियंस करना है। एंड ज्यादातर लोग जो प्रोडक्टिव काम करते हैं, प्रोडक्टिविटी में रहते हैं, जिनको गेम्स कम खेलना होता है, वो लोग यूजुअली Mac ओएस ही यूज़ करते हैं, इंक्लूडिंग मी। मेरे को जैसे ज़्यादातर वीडियो editing का काम है मेरा, तो हमारा सारा काम जो वीडियो editing का होता है वो Mac पे ही होता है। जब Apple ने रिसेंटली अपने खुद के बनाए हुए प्रोसेसर पर शिफ्ट किया M1 वाले, तब से तो भाई मतलब तहलका मच चुका है Apple की मार्केट में। और Apple की जो मार्केट है बहुत ही ज़्यादा एक्सपोनेंशियली ग्रो कर रही है। एंड उसको और ग्रो करवाने के लिए Apple ने एक सस्ता Computer लॉन्च किया, Apple का Mac mini. वो तो पहले से आता था, लेकिन इंटेल के प्रोसेसर के साथ में आता था उतना अच्छा नहीं था। लेकिन जब M1 chipset के साथ में Apple ने लॉन्च किया भाई एकदम जबरदस्त वो था, मतलब एकदम नेक्स्ट लेवल चीज थी वो। पिछले ऑलमोस्ट दो साल से मेरे पास है और ये चैनल पर आपने पिछले दो साल से जो भी वीडियोस देखी होगी सारी वीडियोज ऑलमोस्ट उससे एडिट हुई। आप सोच लो इतना powerful Computer है वो, और वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज में आता था। तो भाई सिक्सटी फाइव थाउजेंड में M1 chipset और बहुत ज्यादा powerful Computer, मजेदार था। लेकिन Apple ने पूरा पासा ही पलट दिया, बोले अब हम तुमको दिखाते हैं। एंड Apple ने लॉन्च किया है, जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ इस Computer की, ये है Apple का Mac mini with M2 chipset और ये आता है सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड रुपीज में। लेकिन अगर आप स्टूडेंट हो तो आप इसको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में बाय कर सकते हो। Fifty thousand, can you imagine Apple computer, proper computer. हाँ ये नहीं मजाक नहीं, मतलब ये कोई टीवी सेटअप बॉक्स नहीं है भाई। This is a full fledged computer that you can buy for fifty thousand, which is insane in my opinion, क्योंकि ये जो चीजें ऑफर करता है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में और कोई भी Computer ऑफर नहीं करता है। So let's see, let's check it out, क्या है सारी चीजें, सब कुछ बताने वाला हूं। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the unboxing and my first impression overview of this M2 Mac Mini. So let's begin. By the way guys, ये हमारा कुछ नया सेटअप है, कैसा लग रहा है ये भी बताना कमेंट में। And if you have any suggestion for this setup, कुछ इंप्रूवमेंट वगैरह की टिप्स वगैरह है तो definitely leave them in the comments. So guys सबसे पहले तो Unboxing देखते हैं। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का बिल है ये। Apple का Unboxing एक्सपीरियंस भाई अलग ही होता है, जलवा है Apple का। देख रहे हो इस तरह से पैक किया है कि भाई मतलब यही कुशन की तरह काम कर रहा है, लाइक इसके अंदर अलग से प्लास्टिक कुशन देने की जरूरत नहीं। ये है M2 Mac Mini का box, very nice, very satisfactory. This is the eight G B RAM variant, two fifty-six G B internal storage, M2 chip. This is a base variant by the way. eight core CPU and 10 core GPU, two Thunderbolt 4 port है, HDMI port है, Bluetooth 5.3 है, Wi-Fi 6E है। Okay, so this is the M2 Mac Mini. It is like exactly like my M1 Mac Mini.
भाई क्या फील देता है, क्या ही फील देता है। Mac mini पूरा एम्बॉस्ड है यहाँ पर। ये पीछे के साइड का इसका पोर्शन है, जहाँ पर हमको सारे पोर्ट्स एंड बटन्स देखने को मिलता है। यहाँ पर power बटन है, इसके बाद power का पोर्ट है, power input port, ethernet jack है, दो थंडरबोल्ट पोर्ट है, एचडीएमआई पोर्ट है, दो यूएसबी ए पोर्ट है, हेडफोन का जैक है एंड ये हमको ग्रिल देखने को मिलता है जहाँ से ठंडी ठंडी हवा अंदर नहीं जाती, बाहर आती है। यहाँ पर हमको फ्रंट में खाली एक छोटी सी लाइट देखने को मिलती है। इधर यूएसबी सी पोर्ट होता है मजा आ जाता। उसके बाद और अंदर जाएंगे तो हमको यहाँ पर सिर्फ एक power केबल देखने को मिल जाती है, जिसमें आप लगा के इसको power दे सकते हो। बस हमको एक Apple स्टिकर देखने को मिलता है एंड कुछ एक्स्ट्रा पेपर वर्क देखने को मिलता है, that's all. So guys चलो अब इसको मैं फटाफट सेटअप करता हूँ एंड let's see कैसा प्रोडक्ट है। सारी चीजें हम टेस्ट करते हैं अच्छे से, फिर मैं आप लोग के सामने लेके आता हूँ। ओके गाइस, तो Unboxing हो चुकी है एंड ये है हमारा M2 Mac Mini। अब बहुत सारे लोग ये भी कमेंट करेंगे भाई पचास हजार रुपया कम नहीं होता, पचास हजार रुपया बहुत ज्यादा होता है एक Computer के लिए। बट ये जो Computer है ना, ये छोटा सा, इतना सा, मतलब देख रहे हो कितना छोटा Computer है। ये Computer एक प्रॉपर जो टावर, डेस्कटॉप टावर होता है उसके लेवल की, इवन जो एक लाख रुपया Computer आता है ना उसके लेवल की परफॉर्मेंस निकाल के देता है प्रोडक्टिविटी वाले काम में। जैसे आपको वीडियो editing करना है, आपको बेसिक ब्राउजिंग करनी है, बेसिक क्या, आपको अच्छी खासी ब्राउजिंग वगैरह करनी है, आपको रिसर्च करना है, आपको कंटेंट राइटिंग करना है, कोडिंग वगैरह करना है, उस मामले में ये एक एक लाख रुपए के Computer के लेवल का परफॉर्मेंस निकाल के देता है। सोचो ये छोटा सा Computer, इसकी वजह से पचास हजार रुपए में ये क्रेजी powerful है। सबसे पहले तो अगर मैं बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की बात करूं तो वही पुराने टाइप का डिजाइन है, जैसे आप लोग देख रहे हो यहाँ पर। इधर पे ऊपर के साइड में हमको Apple का लोगो देखने को मिल जाता है, पूरा एल्यूमिनियम का शेल है भाई, और काफी छोटा है, लाइक मतलब एकदम छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा है। और पीछे के साइड में इसके कुछ आपको आईओ देखने को मिल जाते हैं एंड आईओ में थैंकफुली काफी सारी चीजें हैं। जैसे यहाँ पर power का इन है, आपको एक्सटर्नल power सप्लाई देने की जरूरत नहीं, इसके अंदर power सप्लाई बिल्ट इन है। एक खाली केबल आता है जो मैंने आपको दिखाया। इधर पे ईथरनेट का जैक है, दो Thunderbolt 4 पोर्ट्स हैं, एक एचडीएमआई पोर्ट है, उसके बाद दो यूएसबी ए पोर्ट्स है, उसके नीचे आपको 3.5 mm हेडफोन जैक देखने को मिलता है और ये जो है ये आपको एयर वेंट देखने को मिलता है। इधर पे power बटन है, इधर पे आपको Apple लोगो देखने को मिल जाता है, इधर पे एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। एंड ये जो दो पोर्ट है थंडरबोल्ट वाले, ये बहुत ज्यादा powerful पोर्ट्स है। लाइक इनकी मदद से आप मल्टीपल मॉनिटर्स चला सकते हो, आप इसके अंदर बहुत सारी चीजें एनेबल कर सकते हो। अब देखो ये जो है Computer है, इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो इसका परफॉर्मेंस। इसके अंदर हमको M2 chipset देखने को मिलता है। ये मैंने बेस वेरिएंट जानबूझ के खरीदा, मेरे पास बेस वेरिएंट M1 वाला भी है, उससे भी हम कंपेयर करते हैं छोटा था। पहले तो मैं थोड़ा बता दूं, इसमें आठ जीबी रैम है जो यूनिफाइड मेमोरी Apple बोलता है, उसके बाद two fifty six GB storage है। यहीं पर एक बहुत बड़ा कैवियाट है, यही एक बहुत बड़ी बुरी हरकत करी है Apple ने, जिसकी वजह से मेरा मूड थोड़ा सा ऑफ है। उसके अलावा भाई सारी चीजें सॉर्टेड है। अच्छा, two fifty six GB storage है, आपको जो Apple का M2 chipset देखने को मिलता है, ये 8 कोर CPU है। बेसिकली वो जो बिग लिटिल आर्किटेक्चर वाला वो वाला है, उसमें 4 कोर परफॉर्मेंस एंड 4 कोर एफिशिएंसी वाले हैं। उसके बाद 10 कोर का GPU देखने को मिलता है, 16 कोर का न्यूरल इंजन देखने को मिल जाता है और बहुत सारे मीडिया इंजन देखने को मिल जाते हैं, एनकोडिंग इंजन वगैरह इसके अंदर आपको मिलती है।
M1 के ऊपर थोड़ा सा अपग्रेड है ये, थोड़ा सा नहीं, कम से कम like 15 to 20 percent upgrade according to Apple है। लेकिन हमारे टेस्टिंग में मैं आपको वो चीज़ दिखाता हूँ। सबसे पहले तो गाइज हम लोग गीक बेंच की बात करते हैं एंड जैसे आप लोग यहाँ पर गीक बेंच का स्कोर देख रहे हो, इट इज क्रेजी, बहुत ज्यादा powerful है, definitely much much powerful experience. M1 के कंपैरिजन में डेफिनेटली आप लोग जैसे देख रहे हो गीक बेंच के स्कोर में एक अच्छा खासा सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट है जो मेरे को काफी जबरदस्त लगा यहाँ पर। अच्छा, उसके बाद देखो मेरा जो बेसिक काम है वो है वीडियो editing का। पहले जब मैंने छोटी वीडियो एडिट करके देखी, जैसे आप लोग ये रील वाली वीडियो देख रहे हो।
ओके गाइस, देखो अभी यहाँ पर है ना, ये एक प्रोजेक्ट है, लगभग एक मिनट का है, शॉर्ट वीडियो है, लेकिन 4K में है प्रॉपर, जैसे आप लोग यहाँ पर अगर देख पा रहे हो। एंड काफी अच्छे बड़े कैमरे से शूट हुई है। और अभी फिलहाल है ना गाइस, जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये है M1 Mac Mini and फिलहाल ये Mac OS Monterey पे है। तो या मैंने अपग्रेड नहीं किया बिकॉज अपग्रेड करने में मेरे को थोड़ा सा डर लगता है। लेट्स सी इसको रेंडर करते हैं एंड देखते हैं हम इसको पहले ये रेंडर होने में कितना टाइम लगता है। देखो 512 MB की फाइनल फाइल जो है वो होने वाली है। बाय द वे गाइस मैं एक चीज़ दिखा दूं कि भाई इसको मैंने USB A से कनेक्ट कर रखा है SSD को। SSD में प्रोजेक्ट है by the way start, and यहाँ पर हम टाइमर लगा लेते हैं, देखते हैं गाइस कितना टाइम लगता है। And stop. Exactly one minute लगा guys, exactly one minute to render this video in M1 Mac Mini, जो बड़ी वीडियो नहीं है, छोटी वीडियो है। तो या लेट्स सी, अब ये छोटी वीडियो सेम हम इसके अंदर M2 वाले Mac mini में रेंडर करके देखते हैं, देखते हैं कितना टाइम लगता है। बाय द वे सारी चीज़ें पहले से फुल्ली रेंडर्ड थी, खाली हम एक्सपोर्ट कर रहे थे, ठीक है। सो या वो चीज़ यहाँ पर हम सेम करने वाले हैं। लेट्स इजेक्ट दिस एंड ये सेम SSD हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। Okay guys, so same project हमने यहाँ पर भी ओपन कर दिया है। Let's see, let's export the footage. Same 514 MB का फाइल है, सेम नाम रखेंगे हम। लास्ट टाइम वन मिनट में रेंडर हुआ था। Let's start, three two one start start. हमने टाइमर भी स्टार्ट कर दिया है। लेट्स सी इसमें कि ये कितना मिनट लेता है। ओके, सो अप्रोक्सीमेटली सेवन सेकंड्स की सेविंग हुई है, मतलब सेवन सेकंड्स कम लगा है इसको रेंडर करने में।
जैसे आपने टेस्ट देखा तो छोटी वीडियो में तो डेफिनेटली आपको अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, बट मैंने सोचा कि बड़ी वीडियो में इतना अच्छा इंप्रूवमेंट नहीं होगा, लेकिन मैंने फिर से बड़ी वीडियो को भी टेस्ट करा, तो ये टेस्ट देखो आप लोग।
ओके गाइस, तो अभी ये थोड़ी सी बड़ी वीडियो है, ऑलमोस्ट छह मिनट की वीडियो है, 4K में 30 FPS पे, और सिंगल लेयर फुटेज ज्यादा ज्यादा हैवी फुटेज भी नहीं है, डबल लेयर डबल स्टैक नहीं है। एंड लेट्स सी गाइस ये कितने देर में हम रेंडर कर पाते हैं M1 Mac Mini में। बड़ी वीडियो कंपैरेटिवली देखो 3.3 GB की फाइनल फाइल बन रही है। Three two one start start. इधर पे मैंने अपने फोन में टाइमर लगा लिया है एंड सेम चीज हम यहाँ पे M2 में चेक करेंगे।
Okay guys, so finally it is done and it took 13 minutes 2 seconds. जी हाँ गाइस, सिर्फ 5 मिनट की वीडियो है ये। फुल्ली रेंडर्ड वीडियो को एक्सपोर्ट करने में 13 मिनट्स लगा, 5 मिनट 15 8 सेकंड की वीडियो थी, 13 मिनट्स 2 सेकंड लगा इस M1 Mac Mini में। Do this again on the M2 Mac Mini. Okay guys, same project यहाँ पर खुल चुका है M2 Mac Mini में, completely rendered out. Let's see, same test हम यहाँ पे भी करके देखते हैं। सेम 3.44 GB की फाइनल फाइल बन रही है। Let's start, 3 2 1 start, timer start. Okay guys, so finally ये भी खत्म हो गया एंड 12 मिनट्स 9 सेकेंड्स इसने लिया है फिनिश करने में। सो डेफिनेटली पूरा एक मिनट लगभग 50 सेकेंड्स के आसपास बच रहा है। थोड़ा तो इम्प्रूवमेंट है बट बहुत ज़्यादा मेजर नहीं है, बट डेफिनेटली इम्प्रूवमेंट तो है।
तो जैसे आपने देखा गाइस, इवन बड़ी वीडियो के अंदर भी आपको अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है इस Computer के अंदर। बहुत सारे लोग ये Computer को फर्स्ट टाइम ले रहे होंगे या फिर बहुत सारे लोग आप लेने का प्लान कर रहे होंगे, तो मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट देता हूँ। This is a full fledged computer. आप जब Apple से खरीदते हो तो आपको ये मिलता है एंड केबल मिलती है, that's it, और आपको कोई भी चीज़ नहीं मिलती है। तो देखो पचास हज़ार रुपये अगर आपका स्टूडेंट आईडी तो पचास हज़ार रुपये का ये ले लो, मैं सजेस्ट करता हूँ आप लोग को। एंड then आप लोग एक कोई भी नॉर्मल टेन एटी पी मॉनिटर ले लो। मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको यूज करना है। जो ये power केबल है ये आपको जस्ट यहाँ कनेक्ट करनी है। वेरी ईजी है यार, बहुत मतलब इट्स वेरी ईजी, कुछ है नहीं इसके अंदर। लाइक बस power केबल कनेक्ट करना है, मॉनिटर का power केबल कनेक्ट करना है। एंड आपके पास अगर आपका जो मॉनिटर है, मोस्टली सारे मॉनिटर्स के अंदर आपको H D M I port देखने को मिल जाएगा। बस वो H D M I cable जो है वो इसके और इसके अंदर कनेक्ट कर दो। ये H D M I port में लगाओ, इस H D M I port के अंदर ये वेरी सिंपल एक बार हो गया। तो आपको फर्स्ट टाइम सेटअप करने के लिए वायर्ड कीबोर्ड एंड माउस की जरूरत पड़ेगी। अगर आपके पास वायरलेस कीबोर्ड है डोंगल वाला तो भी चलेगा, कीबोर्ड एंड माउस। एंड या आप बेसिकली देखो ये खरीदोगे पचास हज़ार में आपको यही मिलेगा। आप छः सात हज़ार रुपये का कोई भी अच्छा ten eighty P I P S monitor खरीद सकते हो। उसके साथ में आप पंद्रह सौ के आसपास वायरलेस कीबोर्ड माउस का सेटअप खरीद सकते हो। बहुत अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है आपको डेल वगैरह का, आप लोग वो ले सकते हो। तो आपका साठ हज़ार रुपये के अंदर एक प्रॉपर अच्छा क्वालिटी का video editing even productivity setup बन जाएगा, वो भी एकदम तगड़ी क्वालिटी का। ये मेरा फेवरेट माउस आपको पता ही होगा भाई। इधर से मैं ऑन कर दे रहा हूँ, देखो यहाँ पर बटन दिया हुआ है, इसको दबाऊंगा एंड ये यहाँ पर आपको लाइट देखने को मिल जाएगी। देखो यहाँ पर जो लाइट दिख रही है ये जल गई। एंड इसके अंदर स्पीकर भी है छोटा सा, मतलब छोटा मोटा, मतलब it's not a huge deal but ठीक है, काम चल जाएगा आपका। बाय the way इनमें से जो भी प्रोडक्ट्स हैं इनकी, इनको मैं ना इधर जो व्यू प्रोडक्ट का ऑप्शन आपको इधर कॉर्नर में देखने को मिलेगा ना, इसके अंदर मैं सारी चीज़ें टैग कर दूंगा, तो आप लोग डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो जो भी आपको देखना है। तो एक बार आपने कर लिया तो इसको सेटअप करना बहुत ईजी है, बस नेक्स्ट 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 करते जाना है, बहुत ही सिंपली सेटअप हो जाता है, कुछ करना नहीं रहता है। तो देखो गाइज अभी सेटअप होने के बाद आपको स्क्रीन जो है नॉर्मल कुछ इस तरह की दिखाई देगी। एंड यहाँ पर आप लोग अबाउट this Mac में जा सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखेगा कि ये M2 Mac Mini है, एट जी बी रैम, तो कुछ इस तरह का है। Mac OS Ventura पे चल रहा है भाई, पूरा आपको फुल फ्लेज्ड Mac OS का एक्सपीरियंस यहाँ पर देखने को मिलेगा। एंड मैंने बेंचमार्क भी करके देखा, जैसे आप लोग देख रहे हो भाई, गीक बेंच में क्या क्रेजी स्क्रू है। और आपने परफॉर्मेंस तो देख ही लिया भाई, परफॉर्मेंस इसका एकदम लाजवाब है। लाइक परफॉर्मेंस तो एकदम किलर है, एकदम माइंड ब्लोइंग। बाकी एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि भाई जो इसके अंदर एस एस डी है टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाली, वो एक सिंगल नैंड फ्लैश है। अब ज़्यादा टेक्निकल ना जाते हुए बताऊं तो वो एस एस डी थोड़ी सी स्लो है कंपेयर टू लास्ट ईयर, थोड़ी सी क्या आधी है मतलब स्पीड में। अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखो डिस्क स्पीड में जाता हूँ, जो लास्ट ईयर वाला था उसकी स्पीड जो है रीड एंड राइट दोनों ज़्यादा थी, यहाँ पर रीड एंड राइट दोनों कम है। लास्ट ईयर का भी आप लोग देख लो जैसे, तो भाई डेफिनेटली यहाँ पर एक डिस्क में प्रॉब्लम है, मतलब स्लो स्पीड वाली डिस्क है। लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैं इतने दिन से M two MacBook Air जो है वो यूज कर रहा हूँ, उसमें भी सेम डिस्क है, सेम वाला इशू है। मैंने आज तक कोई ऐसा इशू फेस नहीं किया जिसमें डिस्क की वजह से Computer स्लो डाउन हुआ है। लेकिन जब हैवी वीडियो editing करता हूँ तो उसके अंदर हल्का फुल्का मेरे को नोटिस होता है। तो अगर आप लोग बहुत हैवी वीडियो editing करते हो, हैवी का मतलब क्या होता है मालूम है, जैसे ये वीडियो आप लोग देख रहे हो ना, ये फोर के वीडियो शूट हो रही है मेरे ए सेवन फोर कैमरा से, ऊपर भी एक फोर के कैमरा वाला वीडियो शूट हो रहा है, इधर भी एक कैमरा है, तो तीन कैमरे का लेयर एक साथ में रहता है, तो बहुत ज्यादा हैवी वर्क हो जाता है, तो उसके अंदर डेफिनेटली स्ट्रगल करता है। लेकिन अगर आप ऐसे यूजर हो जिसको टेन एटी पी वीडियो एडिट करनी है, even single layer four K videos edit करनी है, तो उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता भाई, बहुत अच्छे से एडिट कर देते हैं ये मशीन।
बाय द वे ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हो फिलहाल, ये वीडियो भी इसी Mac mini M2 वाले Mac mini से ही एडिट हो रही है। सो, मैं ये चीज़ डेफिनेटली बोल सकता हूँ भाई, डेफिनेटली काफ़ी तगड़ी editing कर देता है। लाइक फोर के की फुटेज है, वो भी एक नहीं तीन तीन कैमरे की फुटेजेस हैं, तीनों को अच्छे से एडिट कर दे रहा है। आई एम इम्प्रेस्ड यार, मतलब आपका काम चल जाएगा। इवन फोर के वीडियोस को आप लोग एडिट कर सकते हो, बट टेन एटी पी तो भाई एकदम चुम्मेश्वरी तरीके से एडिट होती है। अगर आप टेन एटी पी वीडियो एडिटर हो, इससे बेटर मशीन नहीं हो सकती फॉर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। तो या
जो मेरे को काफ़ी ज़बरदस्त लगा। लाइक इसकी power बहुत तगड़ी है ये प्राइस में। फोटोशॉप वगैरह तो एकदम प्यार मोहब्बत से चलाता है, कोडिंग वगैरह आप लोग एकदम प्यार से कर सकते हो, गेमिंग डेफिनेटली नहीं कर सकते भाई, यहाँ पर गेमिंग के लिए ऑप्शन ही नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी power बहुत सफिशिएंट मेरे को लगी। ये टोटल सेटअप मेरे ख्याल से अभी अगर ये माउस को छोड़ दूँ, ये माउस थोड़ा सा महंगा है, अगर मैं इधर पे वो बेसिक पंद्रह सौ वाला कीबोर्ड माउस का सेटअप रखूँ तो उसके बाद अगर टोटल सेटअप की बात करूंगा तो सिक्सटी थाउजेंड भी नहीं होगा एक्चुअली, क्योंकि सेवन थाउजेंड रुपीज का ये मॉनिटर है, फिफ्टी थाउजेंड का ये Mac mini है। उसके बाद ये जो कीबोर्ड माउस है अगर ये पंद्रह सौ रुपए का पकड़ू तो फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज का पड़ेगा। एंड फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज में, फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड रुपीज में आपको एकदम वर्ल्ड क्लास लेवल का Computer देखने को मिल रहा है। लाइक इसके अंदर आप लोग बेसिक काम तो छोड़ ही दो, लाइक क्रोम वगैरह चलाना है वो तो एकदम प्यार मोहब्बत से चलेगा, आप मल्टीपल टैब्स यूज कर सकते हो, लाइक पच्चीस पच्चीस तीस तीस टैब्स ओपन करने के बाद भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, तीस के चालीस चालीस टैब्स ओपन करने के बाद भी कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो it is very very powerful. Like जो लाख रुपए की मशीन होती है ना, उतने लेवल का power ये डेफिनेटली प्रोवाइड करता है, जो काफी क्रेजी बात है। मैं खुद कितने टाइम से M one Mac mini use कर रहा हूँ एंड I can definitely से कि भाई बहुत ज्यादा powerful मशीन है। एंड पचास हजार रुपए में इससे अच्छा, इससे बेटर Computer आपको नहीं मिलने वाला, ये चीज तो मैं बोल सकता हूँ।
लाइक आप पचास हज़ार रुपये में पीसी बिल्ड भी कर दोगे, इसके जितना power भी दे देगा आप लोग को गेमिंग वगैरह में, लेकिन फिर इतना कॉम्पैक्टनेस नहीं देगा, ये Apple का जलवा नहीं देगा, आपको थंडरबोल्ट पोर्ट नहीं मिलेगा। मतलब हर चीज़ जो सारी चीज़ें का कॉम्बिनेशन इसके अंदर मिलेगा ना, वो आपको कहीं पे भी नहीं मिलना पचास हज़ार में। इवन दो ये मेरा फर्स्ट इंप्रेशन, उसके बावजूद भी मैं डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि भाई this is one of the best machine that you can buy in the fifty thousand rupees price bracket. अगर आपको बाय करना है तो आप लोग डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट में मैंने डाल दिया हूँ। बाकी ये सेटअप थोड़ा सा मैसी, आप लोग अपने हिसाब से क्लीन सेटअप बना सकते हो जैसा आपको जमे। आपको एच डी एम आई पोर्ट देखने को मिलता है, दो U S B C port है जो है इसके पीछे, वो यू एस बी सी नहीं है, वो थंडरबोल्ट पोर्ट है, उसके अंदर मल्टीपल फंक्शनलिटी आपको देखने को मिल जाती है। बहुत सारे डॉक्स वगैरह आप कनेक्ट कर सकते हो, बहुत सारा पोर्ट्स, बहुत सारा आउटपुट आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। बाय द वे जो ये, ये particular M two Mac mini है, इसका जो डिस्प्ले आउटपुट है आप सिक्स के डिस्प्ले भी यूज कर सकते हो, सिक्स के रेजोल्यूशन एट सिक्सटी हर्ट्ज, जो काफी क्रेजी है। फाइव के सिक्सटी हर्ट्ज भी यूज कर सकते हो। इवन इसके अंदर आपको फोर के सिक्सटी हर्ट्ज का आउटपुट देखने को मिलता है, जो काफी तगड़ा है भाई ये एच डी एम आई पोर्ट में। एट के ऑप्शन नहीं है अभी तक के, लेकिन वो जो एम वन प्रो वगैरह है जो इसका बड़ा भाई है, उसके अंदर आपको एट के वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर मेरे को काफ़ी ज़्यादा powerful लगा ये machine, and I can definitely say भाई पचास हज़ार रुपये में तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। अगर आपको इस पर्टिकुलर मशीन का एम वन के साथ में कंपैरिजन चाहिए तो मेरे को बताना, और अगर आपको इस मशीन का M one, M two MacBook Air से कंपैरिजन चाहिए या फिर कोई भी कंटेंट चाहिए इस Mac mini से रिगार्डिंग, तो डेफिनेटली मुझे बताना। बाकी इतना ही था वीडियो में, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड मेरा सेटअप भी अच्छा लगा होगा। एंड अगर अच्छा लगा है, कुछ भी अच्छा लगा तो मैं लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys. आपके लिए इतनी मेहनत होती है, एक सब्सक्राइब करोगे ना तो मजा आएगा। बाकी बस thank you so much for watching, bye.